गाइस भाई हम इसके अपोजिट से आए थे, यानी पहली तरफ से। तो भाई आप जैसे ही इधर से आओगे ना इस झील को पार करते हुए, तो इधर दिखेगा भाई आपको कामासा नेहरू पार्क। तो चलते पार्क के अंदर। Hey guys, good morning, welcome to my new blog. तो लास्ट vlog में आपने देखा होगा कि मैं आया हुआ हूँ गुजरात, और गुजरात में भाई कल मैंने आपको एक अच्छी जगह दिखाई थी, तो आज भी एक अच्छी जगह पे निकल रहे हैं। यानी भाई आपसे कल जिस बात का हम जिक्र कर रहे थे उसी जगह पे जा रहे हैं, यानी भाई lakhota lake पे, यानी रणमल झील पे। तो दिखाते आज रणमल झील आपको, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते आपका, ले चलते आपको रणमल झील की तरफ। और अगर आपने कल का vlog नहीं देखा है तो उसके बारे में मैंने अच्छे से जिक्र कर रखा है कल, तो जाओ कल का vlog भी देखो। और हम ले चलते हैं आपको lakhota lake की तरफ। तो आप पहुँचे गाइस lakhota lake, यानी भाई रणमल तालाब पे। और एक बार भाई आप ये क्लिप देखो जिसका मैं जिक्र कर रहा था कल सुबह, तो ये क्लिप देखो। आज हम आपको गुजरात से दिखाएंगे एक अच्छी चीज़। यहाँ पे भाई एक झील है, झील कह दो या लेक कह दो या तालाब कह दो, तो कुछ भी कहो आप, पर वो दिखाएंगे। और वहाँ पे क्या क्या है वो भी मैं दिखाऊंगा। तो जैसे कि आपने देखा, मैंने कल इसी तालाब के बारे में यानी इसी लेक के बारे में जिक्र किया था, तो आज दिखाता हूँ भाई ये सारा तालाब और इसमें कहाँ कहाँ शूट अलाउ है, यानी कहाँ कहाँ वीडियो करने देंगे कहाँ कहाँ नहीं, तो सब कुछ दिखाऊंगा। आप भाई बने रहो लास्ट तक। और इधर है टिकट काउंटर, तो हमने टिकट ले लिया है। अब चलते अंदर इधर से। और आज जो है हम आए हैं मौसी जी, मैं और मम्मी जी। तो गाइज अंदर आप पहुँचे हैं और ये है भाई वो lakhota lake. इसका निर्माण जो है भाई रणमल जी ने करवाया था। और गाइज आपको जो सामने दिख रहा है भाई वो है शायद म्यूजियम, वहाँ पर भी चलेंगे। गाइज यहाँ पे भाई म्यूजिक सिस्टम लगा हुआ है, कॉपीराइट की वजह से भाई मैं आपको ये NCS की टून लगा के दिखा रहा हूँ भाई। गाइज हमको भाई इधर से अभी तो इधर जाना है म्यूजियम की तरफ। तो भाई म्यूजियम में जाने के लिए हमको टिकट लेने होंगे। और भाई म्यूजियम का टिकट है वो अलग से है भाई, और इस लेक का टिकट अलग से है। तो गाइज आप भाई यहाँ से देख लेना, क्योंकि हमको अभी बोला गया है कि अंदर भाई वीडियो बनाना जो है अलाउ नहीं है। तो गाइज मैं जहाँ पे खड़ा हूँ वो है भाई रणमल झील। तो आप सभी को मैंने बताया था कि भाई ये जो झील है ये तीन भागों में विभाजित है।
ये देखो भाई कॉपीराइट का सिस्टम है, हर कोई जगह लगा रखा है ताकि भाई इसकी ज़्यादा कोई वीडियो ना बना पाए। गाइस भाई आप इस म्यूजियम को भाई बाहर से देख सकते हो, क्योंकि जो है अभी यहाँ पे या तो फ़ोन को रख लेंगे या फिर बंद करवा देंगे, कैमरे बिल्कुल भी अलाउ नहीं है अंदर भाई। ये जो झील और मंदिर ये भाई गुजरात के jamnagar के मध्य में बिल्कुल, यानी रेलवे स्टेशन से 5 किलोमीटर की दूरी पे है। तो भाई हमारे कैमरे यहाँ तक अलाउ है, यहाँ से अंदर कैमरे अलाउ नहीं है। तो ये है एंट्री द्वार।
I just need to know what's on your mind.
तो गाइज मैं म्यूजियम से बाहर आ गया हूँ और आपको घर पे जाके बताता हूँ कि भाई अंदर देखने के लिए क्या क्या है क्या क्या नहीं।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Guys भाई मेरे साथ हो चुका है पोपट। मैं भाई आपको ये म्यूजियम भी दिखाता, पर क्या करे भाई यहाँ पे कैमरे अलाउ नहीं है। वैसे मैं आपको भाई ये झील दिखाने आया था, यानी lakhota lake.
The storms we chase are leading us, and love is all.
Guys भाई आप म्यूजियम में आना चाहते हो तो म्यूजियम के भाई दक्षिण और उत्तर से आ सकते हो, पूरब पश्चिम से भाई रास्ता नहीं है आने का। म्यूजियम के इधर भी ये लेक है और म्यूजियम के इधर भी है, तो म्यूजियम के तो भाई चारों तरफ ही लेक है।
No, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
हम इसको ये तो नहीं कह सकते कि देखने लायक चीज़ नहीं है। यहाँ पे आओगे तो आपका काफ़ी अच्छी तरीके से मनोरंजन हो जाएगा। अगर भाई आप शाम को आओगे ना यहाँ पे तो आपको भाई काफ़ी अच्छी लोकेशन दिखेगी, क्योंकि भाई यहाँ पे जो है लाइटिंग काफ़ी अच्छी तरीके से जलती है। तो शाम को आना अगर आप आना चाहो तो। और हाँ, 7 बजे बाद मत आना भाई, अगर आपको म्यूजियम देखना है तो। म्यूजियम जो है भाई 7 बजे ऑफ हो जाता है, तो 7 बजे के पहले आओगे आप तो भाई म्यूजियम भी अच्छी तरीके से देखोगे। और मैं आपको भाई घर जाके बताता हूँ कि भाई म्यूजियम में अंदर क्या क्या चीज़ें हैं जिनको आप देख सकते हो। गाइज आप ये मत समझना भाई कि इनमें जो ये नावें है ये चलती है भाई, यहाँ पे भाई लाइटिंग है और रात में जो है लाइट जलती है और इन नावों में से भाई फव्वारे निकलते हैं ताकि भाई इस झील की सुंदरता में चार चांद लगा दे ये नाव। तो इनमें लगी हुई है लाइटिंग और नीचे से निकलते हैं भाई फव्वारे।
तो जैसे कि आपने देखा, ये थी भाई jamnagar की lakhota lake यानी भाई रणमल झील। अब चलते हैं हम घर पे और बताता हूँ भाई कि म्यूजियम में क्या क्या चीज़ें हैं। भाई काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं अंदर देखने के लिए। गाइस भाई हम इसके अपोजिट से आए थे, यानी पहली तरफ से, और जा रहे भाई इधर से, इधर से जा रहे भाई। तो चलते हैं अब घर पे। तो भाई आप जैसे इधर से आओगे ना इस झील को पार करते हुए, तो इधर दिखेगा भाई आपको कामासा नेहरू पार्क। तो चलते पार्क के अंदर। और ये देखो गाइस, हम जो भाई गांव में खेलते हैं ना बचपन में, वही गेम खेल रहे हैं भाई ये। और भाई इस पार्क में आज काफ़ी भीड़ है, क्योंकि भाई आज है ईद, तो ईद के दिन यहाँ पे सब आए हुए हैं, तो भीड़ भी काफ़ी है भाई। भाई इस पार्क में जो है बच्चों के मज़े है भाई, क्योंकि भाई इस पार्क में बच्चों के खेलने के लिए काफ़ी चीज़ें हैं। देखो भाई, तो बच्चों के तो भाई यहाँ पे मज़े है। तो भाई जैसे ही आप इधर से आओगे झील पे से, तो आपको दिखेगा भाई श्री राम जय राम जय जय राम मंदिर। तो चलते हैं अंदर और दिखाते हैं आपको कैसा है मंदिर। तो ये है वो मंदिर, तो चलते हैं अब अंदर। तो गाइज ये था भाई श्री राम जय राम जय जय राम, तो ये था वो मंदिर। अब चलते भाई घर पे डायरेक्ट। तो आ गए हैं घर पे और अब बताता हूँ भाई कि आखिरकार म्यूजियम में क्या क्या था देखने लायक। वहाँ पे भाई काफ़ी मूर्तियाँ हैं भिन्न भिन्न प्रकार की। और जैसे ही आप ऊपर जाओगे ना थोड़ा, वहाँ पे भाई ऊपर जाने के लिए है, तो ऊपर है भाई हाथी के सिर, तो उनका कंकाल है। और भाई सबसे अच्छा तो देखने के लिए वो है भाई डायनासोर का कंकाल। तो वहाँ पे एक बड़े से बक्से में भाई डायनासोर का कंकाल रखा हुआ है। और हाँ गाइज भाई कल मैंने आपसे बोला था कि lakhota lake पे चलेंगे, पर वहाँ पे हमारा जाना नहीं हुआ। और हमको भाई ये भी पता नहीं था कि वहाँ पे कैमरे अलाउ है म्यूजियम में या नहीं। अगर हमको पता होता कल कि वहाँ पे कैमरे अलाउ नहीं है तो आपको मैं कल ही दिखा देता भाई। पर आज गए, पर वहाँ पे भाई क्या करें, कैमरा अलाउ नहीं था। हमारे साथ और आपके साथ सबके साथ पोपट हो गया भाई। तो वैसे तो हम lakhota lake को देखने गए थे, पर म्यूजियम भी दिखाते हैं आपको, पर भाई वहाँ पे कैमरा अलाउ नहीं है। तो यही था गाइज हमारा आज का vlog. I hope आपको गुजरात का हमारा आज का एक और vlog पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर अगर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते कल एक और इंटरेस्टिंग vlog के साथ, तब तक के लिए बाय।